लागतार के गए सापता ही को दो दिवसिय संपूर्ण लॉकडाउन का कड़ाई के साथ पालन कराने के लिए रभिवार की देशावन वरिस पुलस अधिक्षक के आदेशानुचा पुलस अधिक्षक नगर डॉक्टर कौस्तुग ने कोतवाली सरकिल में पैदल भ्रमण कर सरकों पर अनावश्य घूम रहे लोगों वो दो पहिया चार पहिया वहां स्वामयों को रोक कर उनके घरों से निकलने का काराण पूछाए जवाब और इस पॉस्ट ना देने पर कई लोगों का चारान काठा गया और लोगों से घरों में रहने की अपील की गई इस दौरान छेतर अधिकारी कोतवाली वीपी सिंग सहित अन्य संबंधत अधिकारी मौजुद रहे खुम रहे खाव हो अधीत आधित आधिक आधिकार शान पूर uit कि नहीं है सुम्वाद के सब्सक्तर हमेडिए धीन में नहीं है कि यह लें चलांगी है तो अपने कर्में उसके परिणाम लेके जो तो बाद मंदेश की फोड़ दीजिए बापा रहिए नागाड़ी लेके घुम्रह लोग्डम में मूँ मूँ लगा है यह भाई फालिकोन है आज बार आज़े लाज़े कि अभी अपार रावो बता दीजिए उसके मूंद में जाथा हो रहा है विल्मादारी है उनकी दान तुरुबाद देखें सो तुर्टा में ना रही है कि अभी निकल के अपने अपने शेत्र में भूमने वाले समीं दो पईया चार पईया आना होचा आपने बतादे ने प्र कि अभी निकला पड़ता है कि अभी निकलना पड़ता है सिटीवान समधाता से इंग बात करते हुए पुलुस अधिक चक नगर डॉक्टर कौस्तुब ने बताए अट्रीडेशन आपने नियॅ को नगर शेत्र के सभी अधिकारियों चौकूपर भारियों द्वारा शेत्र में भ्रहमेंट शील्ड रहगे लोगडाउन करवाए जा रहा था क्योंकि Saturday-Sunday को नगरशेत में लॉकड़ाउन गोषित है और इसी के करम में कई जगा भ्रहमन किया गए तर कुछ लोग अनावर्शेप लिखे साथ को अनावर्शेप मुव्मेंट होगा वहां पे लोगों से पूछा जा रहा था क्यों है अगर कहीं तर जन्मेंन रीजन है तो उनको जाने दिया जा रहा है बाकी को बाकियोंको दो गदिक कारवाई कर जाया अगा वहां पर काफी जन सायोग मिला, सभी लोगों दवारा शाशन के निर्षयों को पालन किया गए और जहां कहीं भी किसी सब पुलिस से कोई कारवाया पेक्षे थे